राम नम्मी 2024 कब है? 16 या 17 अप्रेल जाने सहीं तिथी, पूजा विधी और शुब मूरत 2024 में राम नम्मी कब है? अगर इससे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दे राम नम्मी कब मनाई जाती है? हर वर्स चैत्र माह के सुखल पक्ष की नम्मी तिथी को मर्यादा पुर्सुर्टम भवान स्री राम का अवतरण हुआ था और इसी दिन को ही राम नम्मी के नाम से जाना जाता है इस तिथी पर जगत जन्नी आदि सक्ति मा दुर्गा की नव्य सक्ति मा सिध्य दात्री की भी पूजा की जाती है मर्यादा पुर्सुर्टम भवान स्री राम का जना मक्रम में हुआ था साल दो participating में राम मम्मी कब में राम नमी तिखी पर सुबह 11 बच कर 3 मिनट से लेकर दोखर 1 बच कर 38 मिनट तक पुजा का सुभ जोरत है धार्मिक मान्यता है कि भवान स्री राम की पुजा करने से व्यक्ति विसेश के जीवन में व्याप्त दुख और संकर हमेशा के लिए दूर हो जाते हैं साथ ही प्रभू स्री राम का आसिलाद प्राप्त होता है साल 2024 में राम नम्मी चैत्र नवरात्री के 9 दिन यानी के 17 अप्रेल को मनाई जाएगी राम नम्मी का शुब मुरत जान लेते हैं चैत्र मा के सुख लपक्ष की नम्मी तिथी 16 अप्रेल को दोपर 1 बज कर 23 मिनट पर सुरू होगी और यह अगले दिन यानी के 17 अप्रेल को दोपर 3 बज कर 14 मिनट पर समाप्त होगा परन्तु हमारे सनाता अधर्मनी उद्या तिथी को ही मानने होता है इसलिए रामनम्मी 17 अप्रेल को ही मनाई जाएगी पूजा का समय रामनम् iPhones तिथी पर यानी के 17 अप्रेल को सुबह 11 बज कर 3 मिनट से ले कर दोपर 1 बज कर 38 मिनट तक का पूजा को सुष समय है वहीं दोपर 12 बज कर 21 मिनट पर माध्यान है अठाथ असान सद्दों में कहीं तो दोफर बारा बचकर 21 मिनद पर भगवान स्री राम का जनम का समय अतह साधक इस समय भगवान स्री राम की पूजा उपासना कर सकते हैं राम नम्मी की पूजा विधी चैत्रमा के सुखल पक्ष की नम्मी तिथी को ब्रह्म मोनक में उठकर सबसे पहले भवान स्री राम और माता जानकी को कराम कर दिन की सुलाद करें घर की साथ सकाई आप सुबह ही करनें घर के मुख्य द्वार पर आम के पत्ते का तूरण लगाएं और साथ ही रंगुली भी बनाएं इस दून ध्वजा लगाएं जाता है अपने घरों पर अता पूजा हेति सारी पेयारी करें इसके पश्चाद माध्यान के वगंवज लगी तिपानी से इस्मान करें इसमान अंजली अरिजा रियकर आमचन करें और रध संकरपली करें राम नमी तिफी पर पीले रंग का नभी वस्त धारन करें जैसा कि मैंने आपको अभी बता है कि राम नमी पर पीले वस्त धारन करना है आपको अपनाया धारन करना है पर ये नया धारन करना जरूरी नहीं है क्योंकि हर कोई नया वस्त हर साल हर उकेशन पर नहीं खरी सकता और भगवान भक्ती कभी करनता है उन्हें आपके नए कपड़े आपके स्रिंगार से कोई भी मतलब नहीं है इसमें कोई भी नए वस्र धारन करना ये जरूरी नहीं है आप बस उजिन भगवान सी राम की अच्छे सी पूजा करें और इस साल हमारा वर्सों का तपस्या पूरा हुआ है मतलब भवान सी राम का मंदीर आयोध्या में बन करके तयार हुआ है 22 जन्वरी को तो क्या आप आयोध्या से आ गए हैं या आप जाने वाले हैं मुझे जरूर बताएं और आप कहां से मेरा वीडियो देखते हैं मुझे बताएं मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें धन्यवाद जैस्री राम